Concentration हम स्यमस्म Миха Muslims इसे ढोर हैब उसने कहने श्यूटिभी CHANKिने अटर। जोरैा हluence आपो पूर्फिक्टेन स्वखेली तरह है तो आज मैं को प्रसंन प्रसंन की आपको प्रसंन.... देशल के बंगराम कैसे बनता है इसका मैन आकशन क्या है इसका क्या रवात्व ... इसा कोई काम जो हम ने पास्ट में क्या और उसके असरात अभी तक मुझूद हो ऐसे काम के लिए हम present perfect tense यूज़ करते हैं perfect का मतलब होता है complete perfect means complete ऐसा काम जो past में complete हो गया और उसके असराद अभी तक मुझूद हो ऐसे काम के लिए हम ये tense यूज़ करते हैं ये इसका main action है इसकी situations जो है वो उसके बाद में कभी class लाएंगे आपके सामने हैं यहाँ पे इसका diagram बना हुआ है इसमें दो times मैंने mention की हैं एक यह है जो present है आपका अभी का time now और एक यह है एक घंटा पहले का time यानि एक बज़े यह starting time है और यह arriving time है एक बज़े मैंने lunch खाई तो एक बज़े के बाद अभी तक इसके असरात मुझूद हैं और इसके असरात आगे भी जाएंगे ऐसा काम जो आपने past में किया और अभी तक इसके असरात मुझूद हो ऐसे काम के लिए यह tense आप यूज कर सकते हैं इस formulation की help से जिसमें you are required to have subject then helping verb of present perfect tense have or has यह आपको पहले भी आज़ किया है कि जो जिसके साथ agree करेगा उसके साथ आएगा has agree करेगा third person singular के साथ third person singular कौन से हैं he, she, it, any single name बाकी सब के साथ आप have लगाएंगे उसके बाद verb की third form उसके बाद आएगा object जो के unnecessary होता है active structure में यह tense याद रखें हम आज active structure में सीख रहे हैं I have eaten lunch यहाँ पे I subject है उसके बाद helping verb है have उसके बाद है work की third form eat की eaten उसके बाद है lunch जो के object है I have eaten lunch का मतलब है मैं lunch खा चुका हूँ दोपेर का खाना खा चुका हूँ यानि ये काम मैंने थोड़ी देर पहले किया पास्ट में किया और उसके असराद अभी तक मौजूद है the result is that I don't need to eat anything else उसके असराद ये हैं कि मुझे मज़ेद किसी चीज़ के खाने की जरूरत अब नहीं है she has gone to कराची यहाँ पे subject है helping verb है third farm है और कराची है object नहीं है ad verb compliment है she has gone to कराची का मतरब है वो कराची जा चुकी है the result is that she is still there इसके बाद ये sentence है he has broken his leg वो अपनी टांग तोड़ चुका है the result is that his leg is still broken इस तरह से इसके sentences बनेंगे you have finished आप अपना काम खतम कर चुके हैं जहातर students समझते हैं finish मतरब कोई बंदा मरी गया finish का मतरब है आप अपना काम खतम कर चुके हैं you have finished आप अपना काम खतम कर चुके हैं subject helping verb third form of the verb अब इसके negatives की बात करेंगे negatives में थोड़ी सी additional change आएगी helping verb के बात यहां पर इस जगा बिलकुल N.O.T. not आप लगाएंगे Pakistan 10 same state में रहेगा I have not eaten lunch आप yet लगा सकते हैं yet means आप expect करे हैं के यह काम थोड़ी देर में होने वाला है वरना यह ना भी लगाएं तो कोई फरक नहीं पड़ता she has not gone to कराची he has not broken his lake you have not finished yet yet का मतरब होता है के आप expect कर रहे हैं के यह काम near future में होने वाला है इंट्रागेटिस बनेंगे यह helping verb जो present perfect tense के साथ है जो जिसके साथ agree करेगा वही पहले आएगा have I eaten lunch इस तरह से इंट्रागेटिव sentence बन जाएगा और आखर में question mark आजाएगा has he gone to कराची इस तरह से इसका इंट्रागेटिव बनेगा इसका इंट्रागेटिव बनेगा has he broken this lake इसका इंट्रागेटिव बनेगा have you finished इस तरह से आखर में question mark आएगा बहुत ही आसान सा tense था आपने समझा आप इस पे practice करें आप इस पे sentences बनाएं आप इस पे speaking करें speaking करने का तरीका हमने आपको पहले भी suggest किया है अगर कोई आपके साथ partner नहीं है तो आप खुद के partner बन जाएं आप खुद से सवाल करें खुद ही answer दें जैसे के have you eaten supper I have not eaten supper यानि ये question भी मैंने किया answer भी मैंने दिया इस तरह से आप recording करें अपने phone में record करके उसे आप सुने सुने के बाद आपको यकीन इंप्रुमेंट नजर आएगी कल मिलते हैं कल किसी और नए टापिक के साथ तब तक अपना ख्याल लखे चैनल को सबस्क्राइब करें Thank you very much